Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक और वीडियो में। और आज की वीडियो जो रहने वाली है, आपको I am sure thumbnail देख के समझ लग गई होगी, बट मैं थोड़ी सी ब्रीफिंग देना चाहता हूँ आज की वीडियो के बारे में। आज की वीडियो मैं न्यू स्टूडेंट्स के लिए बता बना रहा हूँ जो अप्लाई कर रहे हैं AUSTRALIA के लिए, मे बी फेब इंटेक हो या जुलाई इंटेक हो। तो मैंने एक साल पहले एक वीडियो डाली थी जो यहाँ पे आपकी पॉपअप हो रही होगी और यहाँ पे उसका ऐसा सारा होगा, वो थी GTE रिलेटेड। वो मेरा GTE interview था जो मैंने जी GTE का INTERVIEW दिया था जेम्स कुक यूनिवर्सिटी AUSTRALIA के लिए, BRISBANE में जो है। और मैं आज जेम्स कुक यूनिवर्सिटी में अभी पढ़ रहा हूँ। तो मतलब मेरा कि GTE interview मेरा क्लियर हो गया था और मैं AUSTRALIA आ गया था, मेरा सारा कुछ सक्सेसफुल रहा था। तो इन शॉर्ट मैंने वो रिकॉर्डिंग क्यों की, वो आई डोंट थिंक सो वो लीगल है या लीगल नहीं है, बट वो मैंने रिकॉर्डिंग इसलिए की थी कि आपको हेल्प हो जाए। और ऑडियो कॉल थी तो ईजिली रिकॉर्ड हो गई। मैं मैं अगर वीडियो कॉल होती तो रिकॉर्ड नहीं कर पाता शायद मैं, लेकिन वो मैंने इसलिए डाली थी कि आप सबको आइडिया लग जाए, क्योंकि काफ़ी जाने ये सोचते हैं कि GTE बहुत डिफ़िकल्ट है, INTERVIEW बहुत डिफ़िकल्ट है, पता नहीं क्या पूछ लेंगे, ये पूछ लेंगे, वो पूछ। सो मैंने अपना एक्सपीरियंस जो रहा और जो मेरी रिकॉर्डिंग, असली रिकॉर्डिंग रही, मैंने कैसे बोला, वो आप सबके पास अवेलेबल है। आई एम श्योर कि आप ये मेरी वीडियो जो मेरी देख रहे होगे वो आफ्टर वो वाली वीडियो देख रहे होगे और आप यहाँ पे जानने आए हैं कि क्वेश्चन आंसर्स कैसे आ सकते हैं और क्वेश्चन कौन से आ सकते हैं, कैसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं। INTERVIEW आपने सुन लिया ऑब्वियसली, लेकिन आपको एक सैम्पल SOP चाहिए होगी या फिर आपको एक टेम्पलेट चाहिए होगा जिसमें क्वेश्चन और आंसर हो। तो आज की वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि मैं आपको एक प्रोवाइड कर सकूँ प्लेटफॉर्म, मतलब ऑब्वियसली वर्ड डॉक्यूमेंट या पीडीएफ प्रोवाइड कर सकूँ, जिस हिसाब से आप अपनी SOP डिज़ाइन कर सकें या आपको आइडिया लग जाए SOP कैसे बनानी है। क्यों SOP is, why SOP is important. SOP इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी मैंने GTE में अपना मतलब बोला था INTERVIEW में, वो मैंने SOP से याद किया था। तो इन द सेंस याद किया क्या मतलब हुआ, मेरे एजेंट ने मेरे से पूछा कि आप SOP, मतलब उन्होंने मेरी हेल्प की SOP बनवाने में, मैंने SOP बनाई, सबमिट करी, और जो INTERVIEW कॉल था जो SOP में लिखा था उसके रिलेटेड ही सारे क्वेश्चंस हैं। तो SOP is really important. तो SOP पे ज़्यादा आप फोकस करो, SOP रिमाइंड कर लो, मतलब रिवाइज़ कर लो और रट लो जिसको कहते हैं हिंदी में। तो अब मुझे लगता है कि वो SOP is enough for you. तो आज की वीडियो में बस मैं यही एक्सप्लेन करूँगा, आपको क्वेश्चंस वगैरह दिखाऊंगा अपने लैपटॉप स्क्रीन पे जाके और अपना GTE का थोड़ा सा एक्सपीरियंस बताऊंगा। आज की वीडियो पूरी देखना, आ, मैं आपको गाइड करना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कोई GTE में फ़ेल हो, क्योंकि GTE में अगर कोई फ़ेल हो रहा है तो वो मतलब कि काफ़ी उसका ऑपोजिट जा रहा है, मतलब उसका वो सही ट्रैक पे नहीं है इन द सेंस. तो GTE में कोई फ़ेल नहीं होना चाहिए और GTE ईजी होती है, इतना हवा मत बनाओ। और बस आज की वीडियो में मैं इतना ही डिस्कस करूंगा, वीडियो पूरी देखना। और किसी को भी कोई क्वेश्चंस हैं या फिर मेरी सैंपल एसओपी चाहिए जो मैं अभी दिखाऊंगा, अगर आपको यहाँ से नोट करनी है यहाँ से कर सकते हो। अगर मेरे से आपको वर्ड डॉक्यूमेंट चाहिए अपनी हेल्प, हेल्प बनाने में, मतलब हेल्प करने में, तो मैं आपको सैंपल एसओपी प्रोवाइड कर दूंगा। सैंपल बस नाम की सैंपल है, है मेरी, बस मैंने अपनी डिटेल्स रिमूव कर दी हैं उसमें से। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और पहले मैं आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस अपना बता दूं क्या है क्या नहीं। वैसे ऑलमोस्ट मैंने सारा कुछ बता दिया, लेकिन छोटा सा पार्ट मेरे को बनाना है एक। मैं GTE का पहले बताता हूँ। GTE जिसको नहीं पता क्या होता है, GTE होता है जेन्युइन टेम्पररी एंट्रेंट, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है एक STUDENTVISA प्रोसेस का। अगर आपकी GTE क्लियर होगी तो वीज़ा आ गया। आपने काफ़ी बार सुना होगा लोगों से या अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से कि आपकी अगर GTE क्लियर होगी तो आपका वीज़ा आ गया, मतलब GTE क्लियर होनी चाहिए, ये है वो है। तो मैं आपको GTE के बारे में बताना चाहता हूँ। GTE के होते हैं दो पार्ट, एक होता है INTERVIEW और दूसरा होता है बैक एंड पे जो एजेंट ने काम करना होता है। वो होता है कि आपकी फंड शोइंग कैसी है, आपके पास डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए, आपकी डिग्री वगैरह, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स जाते हैं इन द फॉर्म ऑफ, मतलब वो एलिजिबिलिटी चेक करते हैं कि आप STUDENTVISA के लिए एलिजिबल हो, आप वहाँ पे सर्वाइव कर पाओगे या आपके पास फंड्स हैं या नहीं हैं। तो ये मतलब कि बैक एंड का प्रोसीजर है। मैं आपको सिखा रहा हूँ आज फ्रंट एंड का। फ्रंट एंड का क्या है, आ, वो होता है कि INTERVIEW आपको कैसे देना है और क्या क्वेश्चंस पूछते हैं। तो मैं आपको ये शॉर्ट में बताना चाहता था कि GTE, आ, मतलब GTE का प्रोसेस है क्या एक्चुअल में, और फ्रंट एंड का सिर्फ बताऊंगा। अगर आपको बैक एंड का प्रोसेस जानना है वो आप किसी एजेंट के साथ कंसल्ट करें, क्योंकि एजेंट आपको बता सकता है आपके प्रोफाइल के अकॉर्डिंग कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, एटसेट्रा एटसेट्रा। मैं आपको, आ, सिर्फ, आ, जो है सैम्पल एसओपी आपको दिखा सकता हूँ और आपको सजेस्ट कर सकता हूँ आप ये क्वेश्चंस प्रिपेयर कर लें एंड आपका GTE interview क्लियर हो जाएगा। लेकिन, द थिंग इज़, कई बंदे पूछते हैं कि GTE होता कब है एक्चुअल में, तो मैं उसके लिए भी आपको बताना चाहता हूँ कि GTE जब आपने ऑफर लेटर अप्लाई कर दी ना, ऑफर लेटर आपने फॉर एग्जांपल अपनी यूनिवर्सिटी की डिटेल्स भरी, सारी अपनी डिटेल्स भरी कि हमने आपकी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेनी है, तो एडमिशन वाले ऑफर लेटर भेजते हैं, हाँ जी ठीक है जी, ये टर्म्स एंड कंडीशन है, आप इसको फिर साइन करके वापस भेजते हो, अ, यूनिवर्सिटी को। तो उसके बाद GTE का प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो GTE के प्रोसेस में, अ, INTERVIEW होता है, आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह जाते हैं जैसे मैंने आपको पहले बताया। तो यही शॉर्ट में आपको बताना चाहता था कि GTE का होता क्या। So the next thing is मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे लेके जाता हूँ, आपको क्वेश्चंस प्रिपेयर करवाता हूँ, मतलब क्वेश्चंस दिखाता हूँ कैसे करना, और किसी को भी एसओपी चाहिए होगी तो मेरे को मैसेज कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। सबसे पहले मेरा नोट आप देख लेना कि ये सैम्पल एसओपी है, आप अपने कोर्स और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। थैंक यू, अगर आप चेंज कर देंगे तो बहुत बढ़िया, ऑब्वियसली आपको चेंज करनी पड़ेगी। दूसरी बात है ये sample of SOP, sample of SOP कह रहा हूँ, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस लिखा हुआ है, और स्टेटमेंट ऑफ पर्पस यू नो उसकी फुल फॉर्म है। और जो पहले पहला पार्ट है वो है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आपने लिख देना है क्या क्या करते हो आप, क्या नहीं करते, आपके फादर क्या करते हैं, आपकी मदर क्या करते हैं। उसके बाद है academic बैकग्राउंड, ये आपके मतलब मैं बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें आपको एक्सप्लेन नहीं करूँगा। क्यों नहीं करूँगा? क्योंकि वीडियो अगर लंबी हो गई तो बोरिंग हो जाएगी, तो कोई उसका, आ, मेरे को फन नहीं नज़र आता। ये तो आप जो चीज़ें आप खुद, खुद कर सकते हो वो मैं स्किप करूँगा। आईएल्स रिजल्ट आपका आप, आप पे डिपेंड है, ऑब्वियसली आपका गैप, गैप है तो आप गैप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो, आपका गैप क्यों है क्यों नहीं है। अगर आपको गैप एक्सप्लेन करना है और वो आप एजेंट से कंसल्ट करें कि हमारा गैप है, हम गैप कैसे एक्सप्लेन, मतलब एक्सप्लेन करें।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो हर हर INTERVIEW में पूछेंगे पूछेंगे। ये है reasons for not studying in India. देखो इंडिया भी आजकल एडवांस हो गया काफ़ी, वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और सभी पूछते हैं कि आप इंडिया में क्यों नहीं पढ़ना चाहते, इंडिया में ऐसा क्या है। तो इसका आंसर आपने बहुत अच्छे से देना है और बहुत पोलाइटली आंसर देना है। और ये फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, I want to study in field of information technology. देखो इन्फॉर्मेशन IT का स्टूडेंट हूँ, आप जिसके भी स्टूडेंट आप चेंज कर सकते हैं। और इंफॉर्मेशन ऑफ टेक्नोलॉजी में जो है वो स्किल्स बहुत ज़्यादा चाहिए और प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है। पहला पॉइंट मैंने ये लिखा था कि प्रैक्टिकल नॉलेज इंडिया में यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं AUSTRALIA जाना चाहता हूँ। दूसरा है कि मार्क्स के पीछे बहुत भागते हैं इंडियन इंस्टीट्यूट, जो इंडियन में put a lot of pressure on to score good marks. सिर्फ मेरिट बेस्ड सिस्टम है, गुड मार्क्स के पीछे ऐसे सिखाते सिखाते कुछ नहीं है। uh, मतलब पोलाइटली एक्सप्लेन करना, ऐसे नहीं बोलना। <laughs> तो ये मेन टू रीजंस थे, आप ये टू रीजंस दे दोगे बहुत अच्छा है। दूसरी बात है कि मैंने थोड़ी सी फ़ीस कंपेयर कर दी है कि मेरे जो मैंने कोर्स करना था बैचलर ऑफ आईटी और बीटेक की फ़ीस कितनी है, तो ये मैंने फ़ीस का डाटा थोड़ा सा निकाला था। आप ऐसे कंपेयर करोगे, क्योंकि अगर आप कंपेयर करोगे तो आप अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे कि आपने क्यों नहीं करना। देखिए जैसे मैंने ऐसे यहाँ पे कंपेयर किया हुआ है, so it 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 is a good sign of SOP, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। दूसरी बात, दूसरा बहुत important point, why not any other country. आप CANADA क्यों नहीं जाना चाहते, आप यूके क्यों नहीं जाना चाहते। तो मैंने तीन कंट्रीज कंपेयर की थी, सॉरी दो कंट्रीज कंपेयर की थी, CANADA और यूएसए। आप तीसरी भी कर सकते हो, यूके या फिर कोई भी आप जौन सा भी आप जाना चाहते हो, या आपको कंपेयर ही करनी है। तो CANADA में आ, पहले तो मैंने इन्वायरमेंट का बोल दिया था, आ, देखो CANADA वाले वो ना हो जाना, ज़्यादा ऑफेंड ना हो जाना, लेकिन इन्वायरमेंट का बोल दिया था कि इन्वायरमेंट सूटेबल नहीं है। दूसरा है कि वीकली असाइनमेंट्स मैं काम नहीं कर सकता, आ, क्योंकि वीकली असाइनमेंट्स में बहुत बिजी रखते हैं और आपको पार्ट टाइम अर्न भी करना, मतलब उनको नहीं बोलना पार्ट टाइम अर्न करना है, आ, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको पार्ट टाइम भी अर्न करना है, आपको पढ़ना भी है तो सारा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो वो again comparison university of Waterloo के साथ कार्लटन यूनिवर्सिटी टेक, उनकी भी फ़ीस सिमिलर ही थी या फिर ज़्यादा ही थी ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी से। तो मैंने कंपेयर कर दिया कि CANADA में इसलिए नहीं जाना था क्योंकि CANADA की फ़ीस ज़्यादा है, जो मैंने सेम कोर्स करना है। तो यूएसए के साथ किया था, USA is little bit expensive क्योंकि अस्सी डॉलर अस्सी का हो गया हुआ, मतलब अब तो ज़्यादा हो गया हुआ, उस टाइम अस्सी का था। दूसरी बात है कि एंट्रेंस टेस्ट बहुत चाहिए, जैसे जीआरई चाहिए होता है उसमें यूनिवर्सिटी में लेने के लिए। अगेन फ़ीस कंपेयर कर दी, fees is more than AUD, तो comparison comparison is really important. तो यहाँ पे ऑफ़र लेटर में आपका आएगी एक स्कॉलरशिप लेटर साथ में, अगर आपकी स्कॉलरशिप लगती है तो। जैसे ये मेरी जेम्स कुक यूनिवर्सिटी ने मेरे को स्कॉलरशिप दी थी और मेरी फ़ीस नाइन्टी थाउजेंड समथिंग थी और इतनी रह गई सारी सिक्सटी नाइन थाउजेंड। तो ये भी उसमें मेंशन करना है कि मेरे को स्कॉलरशिप दे रही है यूनिवर्सिटी, मैं इसलिए यूनिवर्सिटी को वो वाले प्रेफर कर रहा हूँ। और कंपैरेटिवली जो यूएसए CANADA की यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बहुत एक्सपेंसिव हैं।
ठीक है। वाई स्टडी इन AUSTRALIA, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मतलब ये अगर आपने ये तीन, तीन और चार मैं आपको बताऊंगा, जो, जो भी मैं बता रहा हूँ बुलेट पॉइंट्स जी, अगर ये आपने सही आंसर दे दिए ना और वो सेटिस्फाइड होगी कि हो गया या हो गई कि हाँ यार बंदा जेन्युइन है, वो सीरियसली उसने कुछ रिसर्च किया है, तो वो ईजिली आपको पास कर देगा, नो नीड टू वरी। तो वही पॉइंट आ गया, ऊपर से कंपैरिजन किया था कि financial cost of studying in Australia is less, क्योंकि फीस लेस है as compare to US and CANADA जो यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस है। ऑब्वियसली सारी यूनिवर्सिटीज़ में आएंगे तो, अ, यूनिवर्सिटी की होगी। और general cost of living is also high, but यहाँ पे लेस लिखा हुआ है, बट मेरी चल गई थी यार, मतलब ठीक है ऑन एन एवरेज अगर हम देखा जाए यूएसए CANADA से कंपेरेटिवली इन द मिडल ही है, मतलब साथ साथ ही है, इतना कोई ज़्यादा या कम वाला काम नहीं है। अनदर पॉइंट इज, यहाँ पे लिखा है the college in Australia enjoy world recognition. Obviously के टॉप, अ, मतलब 50 यूनिवर्सिटीज़ में ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ काफ़ी आती हैं, तो ऑस्ट्रेलियन एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है, वो भी आप मेंशन कर सकते हो। तो मैं BRISBANE में आया था, आप MELBOURNE में जाएं या SYDNEY में जाएं, आप BRISBANE में क्यों जाना चाहते हैं या फिर आप MELBOURNE में क्यों जा, क्यों जाना चाहते हैं। तो ये थोड़ी स्टेट की तारीफ़ कर देनी है। क्वींसलैंड जो स्टेट ऑफ AUSTRALIA वो बहुत ब्यूटीफुल है, BRISBANE बहुत ब्यूटीफुल है, मतलब कि रेड नहीं है यार, सीधी बात है कि रेड नहीं है, क्योंकि हमें क्या पता BRISBANE में क्या है या हमें क्या पता MELBOURNE में क्या है, वो तो, अ, सर्च करना आपने, अ, गूगल पे कि what are the benefits of studying in, वही पैराग्राफ कॉपी पेस्ट करके सीधा डाल देना यहाँ पे। तो बेसिक नेसेसिटीज़ वगैरह वो हर एक में होती है। क्वींसलैंड की कैपिटल है, बड़ी सिटी है और क्लाइमेट बहुत अच्छा है, मतलब उसके जो भी पॉजिटिव पॉइंट्स हैं वो आपको बोल देने हैं। दूसरी बात है, आपका पूछेंगे why study in James Cook, या आपको पूछेंगे why study in Deakin, why studying in South Australia, ये एस एक्सेट्रा जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है। तो आपने क्या करना, बाकी यूनिवर्सिटीज़ जो भी एरिया में है, सो मेरे एरिया में BRISBANE में क्वींसलैंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी है, उसकी थोड़ी फ़ीस ज़्यादा है बट वो बेस्ट यूनिवर्सिटी है, लेकिन मैंने उससे कंपेयर कर दी कि क्यू यू टी की फ़ीस ज़्यादा है इसलिए मैं जेम्स कुक में आ रहा हूँ, ग्रिफिथ की ज़्यादा है इसलिए मैं इसमें आ रहा हूँ, मोनाश की ज़्यादा है इसलिए मैं ज़-, अ, जेम्स कुक में आ रहा हूँ, क्योंकि ये फ़ीस वाला फैक्टर है। फर्स्टली आ गया, देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है मेरी ninety two thousand eight hundred, अ, एट्टी डॉलर्स मेरा टोटल कॉस्टिंग थी थ्री इयर्स की या टू पॉइंट फाइव ईयर्स की, जितनी भी मेरी बैचलर है, और मेरे को इतनी स्कॉलरशिप दी थी। ये हमेशा दो बारी अगर मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, ये आपको हमेशा मेंशन करना है कि आपको स्कॉलरशिप कितनी मिली है और आप खुश हो उससे, मतलब आपको शो करना है कि आप हम, हम खुश हैं, thank you for giving a scholarship, आपको थैंक्स गिविंग एटीट्यूड रखना है और मेंशन करना है। दूसरी बात है कि उसको यूनिवर्सिटी की थोड़ी डिटेल लिख देनी है, कब स्टार्ट हुई और कौन सा रैंक है इसका, वो एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सारी मतलब टीचिंग स्टाइल वगैरह उनकी तारीफ़ करनी है यूनिवर्सिटी की कि, अ, उनको लगे कि हाँ हाँ यूनिवर्सिटी में इनको इनके इन्होंने यूनिवर्सिटी के बारे में रिसर्च किया है। तो एल्यूमिनाई नेटवर्क है जेम्स कुक में बहुत ज़्यादा जाने पड़े हैं जो बहुत अच्छी जॉब्स कर रहे हैं एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो और ये मेरे कोर्स की डिटेल आ गई। कोर्स की डिटेल आपने क्या करना है, आपने फॉर एग्जांपल मेरी जेम्स कुक थी, मैंने जेम्स कुक की यूनिवर्सिटी की साइट खोली, साइट में वहाँ पे मैंने कॉपी किया, नीचे पेस्ट कर दिया कि पढ़ाते क्या हैं कोर्स में। दूसरी बात है, आपको कोर्स में, अ, फिर से मैंने स्कॉलरशिप मेंशन किया हुआ है, तो scholarship is really important bro.
आप समझो कि अगर आप वो स्कॉलरशिप दे रहे हैं तो वो काफ़ी मतलब इम्प्रेस होने चाहिए वो GTE से कि थैंक यू थैंक यू हमको देने के लिए ये है वो है। तो कोर्स के बारे में है, the course will provide us the expertise in number of areas, और सब्जेक्ट्स लिख देने हैं। सब्जेक्ट्स आपको मेंशन, मैंने आपको बताया हुआ कैसे करने हैं, अगर किसी को नहीं पता तो सब्जेक्ट आपको कैसे करने हैं, सब्जेक्ट आपने यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर डालना है। फॉर एग्जांपल मेरी जेम्स कुक है यूनिवर्सिटी, वो भी अगर मैं चाहूँगा मैं थो, थोड़ी सी क्लिप आपको साइड में डाल दूँगा। जेम्स कुक यूनिवर्सिटी में जाना है, जेम्स कुक यूनिवर्सिटी में जाके सब्जेक्ट्स का ऑप्शन आएगा, मतलब अपना कोर्स का आएगा, उसके नीचे आएगा सब्जेक्ट्स का। तो सब्जेक्ट्स आपने कॉपी पेस्ट कर देने, कौन कौन से सब्जेक्ट आप करोगे फर्स्ट ईयर में, थर्ड ईयर में, सेकेंड ईयर में, ठीक है। सब्जेक्ट्स का डन हो गया। आपका आईटी आपने बता दिया, आपने बैचलर ऑफ आईटी में क्या करना है क्या नहीं करना। करियर प्लान में बताना है, करियर प्लान में बताना है कि आप कौन कौन सी जॉब्स आप टारगेट करोगे। तो मैंने उनको क्या बोला था कि मतलब इतनी सारी जॉब्स हैं अवेलेबल और मैं कोई भी जॉब कर सकता हूँ, लेकिन इसमें से सबसे मेरी फेवरेट है वेब डिज़ाइनिंग एंड डेवलपमेंट में जाना चाहूँगा मैं। आपने एक ज़रूर उनको बतानी है, फॉर एग्जांपल कि मैं आईटी में हूँ, मैं आईटी में ऐसा बनाऊँगा, बताऊँगा कि मेरे को एक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में या फिर वेब डिज़ाइनिंग में मेरे को आगे जाना है, तो एक जॉब आपको अपनी फेवरेट बतानी है। तो फॉर एग्जांपल आप अगर कॉमर्स में आ रहे हो, बैचलर ऑफ कॉमर्स में आ रहे हो, आपको कहेगा मैंने मैंने मार्केटिंग में जाना है, मैंने मार्केटिंग मैनेजर बनना, मार्केटिंग स्पेशलिस्ट बनना है, कुछ भी आ सकता है। आप आपकी मर्ज़ी है, आप आपने क्या लिखना है यहाँ पे। तो मैंने लिखा था वेब डिज़ाइनिंग जॉब्स काफ़ी अच्छी हैं यहाँ पे। और फिर फिर अगेन कंपैरिजन, कंपैरिजन क्या करना है कि इंडिया में कितनी सैलरी है और AUSTRALIA में कितनी सैलरी है। सॉरी, इंडिया में कितनी सैलरी है अगर आप इंडिया में डिग्री करो और uh, मतलब अगर ऑस्ट्रेलियन डिग्री आप इंडिया में वापस लेके जाओ तो तब कितनी सैलरी है। तो वेब डिज़ाइनर की सैलरी इंडिया में है four point two lakhs on per annum on an average. अगर AUSTRALIA से डिग्री कोई करके आ रहा है, इंटरनेशनल डिग्री है उसके पास, तो वो सेवन पॉइंट टू लाख तक जा सकती है। तो काफ़ी डिफरेंस है, तीन लाख का डिफरेंस है। ये आपने थोड़ी रिसर्च करनी है, थोड़ी अपनी तरफ से, you know मैं क्या कहना चाहता हूँ, थोड़ा अपने तरफ से भी लिख सकते हो। uh, लेकिन मैंने एक दो मैं रिसर्च करी थी, बाकी में मैंने फॉर एग्जांपल बिजनेस एनालिस्ट पाँच लाख है, अगर ऑस्ट्रेलियन डिग्री उसके पास हो तो वो आठ लाख हो जाती है। तीन तीन लाख बढ़ा दिए थे मैंने, सीधी बात। एक दो मैं रिसर्च की थी, बाकी में बढ़ा दिए थे। So I also intend to gain some work experience in Australia. For example आप टेम्प्रेरी वर्क परमिट में काम करोगे तो उनको ये आपने मेन चीज़ ये भी है कि आपको उन्होंने उनको ये आपने याद मतलब उनको ये बताना है कि हम वापस आ रहे हैं, मैंने रिसर्च की हुई है, मैंने वापस आके इतनी सैलरी लेनी है उनसे, मैंने वापस आना है, मैंने वहाँ पे नहीं रहना। तो अगर आप ये पॉइंट आप अगर प्रूव कर सकोगे ना, इस ये जो पॉइंट है जो मैं मेन आपको दिखा रहा हूँ ये वाला, अगर आप ये एक्सप्लेन कर दोगे थोड़ा सा डिटेल में तो वो मान जाएंगे कि आपको वापस आना है, आपको यहाँ पे नहीं रहना, कोई दिक्कत नहीं है, इसको इसको बुलाओ, ये वापस चले जाएगा। उसके बाद फाइनेंशियल इंसेंटिव्स में आपने फ़ंड एक्सप्लेन करनी है, आपने फ़ंड कैसे शो की है, तो ये एजेंट आपको हेल्प करेगा इसमें, एजेंट आपको बताएगा ऐसे ऐसे आपने करना है। और अकोमोडेशन, अकोमोडेशन भी ज़रूरी है, वहाँ पे जाके कैसे रहोगे आप। तो मैंने क्या किया था, मैंने उनको बोला कि मेरे पास अभी कोई मतलब मैं तो आया था रिलेटिव के पास, अपने भाई के पास आया था, कज़न ब्रदर के पास, उन्होंने उन्होंने मेरी अकोमोडेशन कर दी थी। लेकिन जब आपने आना आपके पास अगर आप आपने ये नहीं कहना कि मेरा यहाँ पे रहता है कोई, मैं फ्रेंड के पास जा रहा हूँ, ये नहीं कह रहा हूँ। आपने सीधा कहना कि अभी मेरे पास कुछ नहीं है, अभी मैंने कुछ नहीं सोचा, पर मैं दो तीन वेबसाइट है यूनिलॉज वगैरह एम्बर स्टूडेंट पे रिसर्च कर रहा हूँ, तो डोंट वरी, मैं वहाँ जाके अपना अपार्टमेंट बुक कर दूँगा और ए यू डी इतना मेरे को रेंट पर वीक मिल रहा है, मतलब पर वीक अपनी रिसर्च से मैंने देखा कि इतना इतना वेरी करेगा, और वहाँ जाके मैं अकोमोडेशन अपनी आ, मतलब मैं बुक करवा के जाऊँगा और वहाँ जाके मैं स्टूडेंट अकोमोडेशन में रहूँगा। ये एक्सप्लेन कर दिया। उसके बाद STUDENTVISA कंडीशन कंडीशन आपको पता होना चाहिए आपका क्या क्या सीन है। सॉरी, माई स्टडी वीज़ा ये आ, है कि मेरे को अस्सी परसेंट अटेंडेंस जो है वो अब वो करनी चाहिए, वो करनी पड़ेगी, अस्सी परसेंट अटेंडेंस होनी चाहिए। ओवरसीज़ हेल्थ स्टूडेंट कवर होना चाहिए, पचास परसेंट के पास मतलब पास होना चाहिए हर सब्जेक्ट में। फोर्टी आवर्स पर फोर्टी एट है, सॉरी फॉर दैट, लेकिन फोर्टी फोर्टी तब फोर्टी था आई थिंक सो, क्योंकि वो पहले कोविड के पहले का वो देख रहे थे। तो फोर्टी एट आवर्स पर, पर पार्ट टाइम बेसिस पे हम काम कर सकते हैं। यूनिवर्सिटी छः महीने से पहले चेंज नहीं कर सकते। और जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो मैं जब AUSTRALIA आऊँगा, AUSTRALIA में नया सिम लूँगा, मैं आपको साथ में ही वो कर दूँगा, क्या कहते हैं उसको, अपडेट कर दूँगा। तो दैट्स इट। और यही मेरी ओरिजिनल जिसको कहते हैं ना एस ओ पी है, मैं कुछ बना नहीं रहा हूँ, कुछ नहीं कर सकता कर कुछ नहीं कर रहा हूँ, और यही मेरी ओरिजिनल है, मैंने इसी से ही किया था। गाइज़ ये थी मेरी एस ओ पी और मैंने आपको सैम्पल एस ओ पी आपको समझा दिया कैसे कैसे क्या क्या करना है। और बस आज की वीडियो में मैंने इतना ही आपको समझाना था। किसी को ये सैम्पल एस ओ पी चाहिए, मैं बार बार कह रहा हूँ, मेरे को बेझिझक मैसेज करो, मैं आपको ये सेंड कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। आपको अपनी एस ओ पी बनानी है, कोई हेल्प चाहिए, feel free to message me. यहाँ पे इंस्टा इंस्टा आ रहा होगा मेरा कहीं पे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी या आपको मेरे क्वेश्चंस अच्छे लगे, ये देखो मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दे दिया कि एस ओ पी ऐसे ऐसे, मतलब कि एस ओ पी आप बनाते हो, एस ओ पी के साथ आंसर जी टी में ये ये आपको आंसर करना है। लेकिन मतलब इसको क्वेश्चन को मोल्ड करके पूछ सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि क्वेश्चन आ गया आपको इंडिया में क्यों नहीं रहना, आपको कुछ और पूछेंगे आपको अपनी सिटी में नहीं कुछ क्यों नहीं रहना है, ये नहीं करना, मतलब आपको ये क्यों नहीं करना है, मोल्ड कर देंगे, मतलब कि पैराफ्रेज टाइप कर देंगे। क्वेश्चंस बेसिक सारे यही रहते हैं। अगर किसी को क्वेश्चंस ऐड करने हैं तो वो कमेंट डाउन क्वेश्चन कर सकता है, जिसका रिसेंट INTERVIEW हुआ है, कमेंट के ये एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं, तो I will mention that comment, pin that comment. और बस आज की वीडियो में इतना ही। Thank you guys for watching, और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना अगर आपको कोई भी हेल्प, अगर आपको कोई भी हेल्प हुई। Thank you guys for watching.